हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे toolkit AUTO PAGE ऑप्शन के बारे में। ये ऑप्शन कैसे काम करता है, ये कहाँ पर पाया जाता है, मैं आपको बताता हूँ। ये ऑप्शन इमेज सेक्शन के अंदर आप राइट क्लिक करेंगे तो आपको मिल जाएगा। ये है AUTO PAGE का ऑप्शन। ओके, ये कैसे काम करता है? इसके लिए आपके पास ढेर सारे ऑटो पीएसडी टेम्पलेट्स होने चाहिए ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में। ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म क्या होता है ये देखिए। मैं यहाँ पर एफ ड्राइव में जाता हूँ जहाँ पर मैंने अपना एल्बम टूलकिट का डाटा रखा है। इसके अंदर यहाँ पर टूलकिट डाटा है और यहाँ पर टेम्पलेट का फोल्डर है और इसके अंदर ढेर सारे अलग-अलग फोल्डर्स बने हुए हैं और फ्रेम के अकॉर्डिंग उन फोल्डर्स का नाम है। जैसे यहाँ पर है टू एच फोर वी, तो इस फोल्डर के अंदर ऐसे टेम्पलेट्स हैं जिसमें टू हॉरिजॉन्टल और फोर वर्टिकल फ्रेम्स हैं। ऐसे ऑटो पीएसडी के फोल्डर्स आप खुद से जनरेट कर सकते हैं ऑटो टेम्पलेट डिजाइनर ऑप्शन की सहायता से, जिसके बारे में मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टेम्पलेट के अंदर ढेर सारे फोल्डर्स हैं और उनमें ढेर सारे टेम्पलेट्स हैं। अगर आपके पास ऑटो पीएसडी नहीं है और अगर ऑटो पीएसडी है भी और उसे आपने ऑर्गेनाइज नहीं किया है तो ये AUTO PAGE का ऑप्शन काम नहीं करेगा। ये कैसे काम करता है ये देखिए। यहाँ पर से हम लोग फ़ोटो ड्रैग करके ओपन कर लेंगे, या फिर आप चाहें तो यहाँ पर से भी फ़ोटो ओपन कर सकते हैं। और मैं चाहता हूँ कि जो फ़ोटो भी मैं इस्तेमाल करूँ वो मार्किंग हो जाए, तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, यूज्ड इमेज सेटिंग में जाऊँगा और मार्क कलर कर दूँगा। ओके, तो अब देखिए क्या होगा। मैंने यहाँ पर से ये छः फ़ोटो ले लिए, इसे ऐसे ड्रैग करके फ़ोटोशॉप में ओपन कर लिया। फोटोग्राफ्स ओपन हो रहे हैं। जैसे ही मैं AUTO PAGE बटन पे क्लिक करूँगा, ऑटोमेटिक एक फोल्डर ओपन हो जाएगा। अगर मैंने छः फ़ोटो ओपन किया है तो छः फ्रेम वाले टेम्पलेट का फोल्डर ओपन हो जाएगा और मैं कोई सा भी टेम्पलेट पे डबल क्लिक करूँगा, वो टेम्पलेट रेडी हो जाएगा। वर्टिकल फ़ोटो वर्टिकल फ्रेम में चली जाएगी, हॉरिजॉन्टल फ़ोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में चली जाएगी और आपका पेज रेडी हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि प्रोसेस हो रहा है। हॉरिजॉन्टल फ़ोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में, वर्टिकल फ़ोटो वर्टिकल फ्रेम में जाएगी और आप देख सकते हैं कि ये पेज रेडी हो गया। अगर आपको ये पेज पसंद नहीं आता है, इसे आप क्लोज कर दीजिए, दोबारा इन फोटो को ओपन कर लीजिए जो जो छः फोटो आपने ओपन किया था। दोबारा यहाँ पर AUTO PAGE बटन पे क्लिक कीजिए, यहाँ पर से कोई दूसरा ऑटो पीएसडी टेम्पलेट ले लीजिए, जैसे मैंने यहाँ पर से ये ले लिया। वो पेज दोबारा रेडी हो जाएगा। जो छः फोटो आपने ओपन किया था वो इनके फ्रेम्स में जाके फिल होती जाएगी, रिसाइज होती जाएगी। हॉरिजॉन्टल फ़ोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में, वर्टिकल फ़ोटो वर्टिकल फ्रेम में।
ये पेज भी रेडी हो गया है, ये भी मुझे पसंद नहीं आता, इसे मैंने क्लोज कर दिया। मैं यहाँ पर छः के बदले सात फ़ोटो चाहता हूँ, तो यहाँ पर से मैंने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, मैंने सात फ़ोटो को फ़ोटोशॉप में ओपन कर लिया और यहाँ पर मैंने AUTO PAGE बटन पे क्लिक किया। तो अब टेम्पलेट्स हम लोग को सात फ़ोटो के हिसाब से ओपन होंगे। मैंने किसी भी एक टेम्पलेट को सेलेक्ट किया, मैंने यहाँ पर इस टेम्पलेट को सेलेक्ट किया, डबल क्लिक कर दिया। तो ये जो सात फ़ोटो हमने ओपन किया था वो इस टेम्पलेट के सभी फ्रेम्स में फिल होती जाएगी। वर्टिकल फ़ोटो वर्टिकल फ्रेम में फिल होगी, हॉरिजॉन्टल फ़ोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में फिल होगी और आपका पेज रेडी हो जाएगा। ये देखिए, ये एक पेज रेडी हो गया है। चलिए इसे हम लोग साइड में रख देते हैं। अब मैं यहाँ पर से इन पांच फ़ोटो को ले लेता हूँ, एक, दो, तीन, चार, पाँच। इन पांच फ़ोटो में एक वर्टिकल है और बाकी हॉरिजॉन्टल। इसे मैंने फ़ोटोशॉप में ऐसे ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद मैं जैसे ही AUTO PAGE बटन पे क्लिक करूंगा, इन पांच फ़ोटो के हिसाब से टेम्पलेट मुझे शो होने लगेंगे। ऐसे टेम्पलेट जिसमें चार हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल फ्रेम हो। आप किसी भी एक टेम्पलेट पे डबल क्लिक कीजिए, वो टेम्पलेट ओपन हो जाएगा और जो भी फ़ोटो आपने ओपन किया है वो सभी फ्रेम्स में जाके फिल हो जाएगी, रिसाइज हो जाएगी। वर्टिकल फ़ोटो वर्टिकल फ्रेम में जाएगी, हॉरिजॉन्टल फ़ोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में, और आपका पेज रेडी हो जाएगा। ये देखिए, अब मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर से दो फ़ोटो ले लेता हूँ, एक और एक दो। इसे मैंने यहाँ पर ड्रैग करके फ़ोटोशॉप में ओपन कर लिया। मैंने AUTO PAGE बटन पे क्लिक किया तो ऐसे टेम्पलेट शो हो रहे हैं जिसमें सिर्फ दो फ्रेम है। तो आप कोई सा भी एक टेम्पलेट डबल क्लिक कीजिएगा, आपके ओपन किए हुए दोनों फ्रेम, दोनों फ़ोटो इनके पीएसडी के फ्रेम्स में जाके फिल हो जाएंगे, रिसाइज हो जाएंगे। ये देखिए, चलिए मैं ना यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, यहाँ पर से मैंने पांच फ़ोटो को यहाँ पर से ड्रैग कर लिया। पांच फ़ोटो ओपन हो रहे हैं। मैं जैसे ही AUTO PAGE बटन पे क्लिक करूँगा, इन पांच फ़ोटो के हिसाब से यहाँ पर मुझे टेम्पलेट शो होंगे। मैं जैसे ही किसी टेम्पलेट पे डबल क्लिक करूँगा, ये ओपन किए हुए फ़ोटोग्राफ्स टेम्पलेट के फ्रेम्स में जाके फिल होते जाएंगे, रिसाइज होते जाएंगे। यहाँ पर मैं इसे थोड़ा मिनिमाइज कर लेता हूँ। ये देखिए, फिलहाल जो फ्रेम्स के अंदर फ़ोटो फिल हो रहे हैं वो बिना स्मार्ट ऑब्जेक्ट के रूप में फिल हो रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं वो नॉर्मल लेयर के रूप में फिल हो रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि फ़ोटोग्राफ्स स्मार्ट ऑब्जेक्ट के रूप में फिल हों तो यहाँ पर आपको इस चेक बॉक्स को ऑन कर देना है। ओके, चलिए अब मैं दोबारा कुछ फ़ोटोग्राफ्स ले लेता हूँ। जैसे मैंने एक, दो, तीन, इन तीन फ़ोटो को फ़ोटोशॉप में ड्रैग किया, ओपन कर लिया।
उसमें मार्किंग भी होती जा रही है, आप देख सकते हैं। अब मैं यहाँ AUTO PAGE बटन पे क्लिक करूँगा। यहाँ पर ऐसे टेम्पलेट का फोल्डर ओपन हो गया है जिसमें तीन फ्रेम है। आपको बस डबल क्लिक करना है किसी भी टेम्पलेट को सेलेक्ट करके, और आप देख सकते हैं कि जो फोटोग्राफ्स मैंने ओपन किया है वो इनके फ्रेम्स में फिल होते जा रहे हैं और रिसाइज होते जा रहे हैं। ये देखिए, रिसाइज हो गए हैं। इसी तरीके से चलिए एक पेज और बना लेता हूँ। मैंने यहाँ पर से तीन फ़ोटो को सेलेक्ट किया, फ़ोटोशॉप में ड्रैग करके ओपन कर लिया। मैंने यहाँ पर AUTO PAGE बटन पे क्लिक किया। ऐसे टेम्पलेट्स ओपन हो रहे हैं जिसमें तीन फ्रेम है। किसी भी एक टेम्पलेट पे डबल क्लिक कीजिए, वो टेम्पलेट ओपन हो जाएगा और सभी फ्रेम्स में फ़ोटो फिल होती जाएगी। वर्टिकल फ़ोटो वर्टिकल फ्रेम में, हॉरिजॉन्टल फ़ोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से आपको पेज डिज़ाइन करना है और आप ध्यान दीजिए यहाँ पर ढेर सारे पेज आपको बना के नहीं रखना है। आप पाँच पेज बनाइए, उसके बाद फिर उनको सेव कर दीजिए, फिर पाँच पेज बनाइए, उसके बाद उसे सेव कर दीजिए। सेव करने के लिए यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन फ़िलहाल हम लोग देख रहे हैं ये AUTO PAGE ऑप्शन के बारे में। यहाँ पर आप देखिए क्विक टूल दिया हुआ है। मैं क्विक टूल में जाता हूँ। इस क्विक टूल को आप ओपन करके यहाँ पर रख सकते हैं। अगर किसी भी पेज में कुछ भी मॉडिफिकेशन करना है, जैसे मुझे इस पेज में बैकग्राउंड डालना है, मैं बैकग्राउंड बटन पर क्लिक करूँगा, ड्यूल कलर बैकग्राउंड, मैंने इसके कपड़े का कलर उठा लिया, ओके, राइट साइड मैंने ब्लैक कर लिया। ये देखिए, फॉर एग्जांपल ये फ़ोटो मैंने यहाँ पर बैकग्राउंड, सिंगल कलर बैकग्राउंड, मैंने येलो कलर का बैकग्राउंड दे दिया। उसी तरीके से यहाँ पर अप्लाई एलिमेंट है, मुझे कुछ क्लिप आर्ट डालना है, मैंने क्लिप आर्ट डाल दिया, शुभ मंगल, वो क्लिप आर्ट आके यहाँ पर सेट हो गया जिसे आप मूव कर सकते हैं। ये जो क्विक टूल है उसके बारे में हम लोग अलग से देखेंगे, लेकिन फ़िलहाल हम लोग देख रहे हैं इस AUTO PAGE ऑप्शन के बारे में। चलिए मैं इन सारे पेज को अब सेव कर लेता हूँ। यहाँ पर सेव पेज का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। ओपन आउटपुट फोल्डर, ये आपका आउटपुट फोल्डर है। आप चाहें तो लिंक फोल्डर बटन की सहायता से किसी भी फोल्डर को आउटपुट फोल्डर बना सकते हैं। आपको जेपीजी फॉर्मेट में सेव करना है या पीएसडी फॉर्मेट में सेव करना है या फिर जेपीजी पीएसडी दोनों फॉर्मेट में सेव करना है, यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए। मैं चाहता हूँ सिर्फ पीएसडी फॉर्मेट में सेव हो। सेव ऑल ओपन पेज, मैं ऐसा करूँगा तो जितने भी पेज मैंने अभी डिज़ाइन किया है सारा का सारा आउटपुट फोल्डर में जाके पीएसडी फॉर्मेट में सेव होता जाएगा, जिसे मैं बाद में चाहूँ तो मॉडिफाई भी कर सकता हूँ। ये जो अभी हमने देखा AUTO PAGE का ऑप्शन, वो यहाँ पर बटन मोड में भी दिया हुआ है। ये देखिए, यहाँ पर दिया हुआ है AUTO PAGE।
ये देखिए, ये है AUTO PAGE. आप चाहें तो AUTO PAGE का इस्तेमाल करते समय एल्बम टूलकिट का जो मेन पैनल है इसे मिनिमाइज करके भी रख सकते हैं। यहाँ पर देखिए, मैंने ओपन बटन पे क्लिक किया तो इमेज का फोल्डर ओपन हो रहा है। फिलहाल आप देख सकते हैं एफ ड्राइव में टूलकिट डाटा के अंदर इमेज का फोल्डर ओपन हो रहा है। अगर आप चाहते हैं कोई दूसरा फोल्डर ओपन हो तो यहाँ पर लिंक फोल्डर मैनुअली इस ऑप्शन पे आपको जाना है। लिंक फोल्डर मैनुअली का ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इमेज बटन पे क्लिक करके इमेज का फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है। मैंने सेलेक्ट कर लिया सैम्पल इमेज डेस्कटॉप में, इसे मैंने कर दिया क्लोज। अब देखिए, मैं इस ओपन बटन पे क्लिक करता हूँ तो डेस्कटॉप का सैम्पल इमेज का फोल्डर ओपन होगा। यहाँ पर से मैं जितने भी फोटोग्राफ्स ओपन करूँगा वो एक यूज्ड फोल्डर के अंदर चले जाएँगे। जैसे ये देखिए, मैंने यहाँ पर से चार फोटो को सेलेक्ट किया, ओपन किया, चार फोटोग्राफ्स ओपन हो रहे हैं। मैंने AUTO PAGE बटन पे क्लिक किया, कोई सा भी एक टेम्पलेट ले लिया, आपका AUTO PAGE रेडी हो जाएगा। जितना भी इमेज आपने ओपन किया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर टेम्पलेट शो हुआ था, जिसमें से एक टेम्पलेट मैंने सेलेक्ट कर लिया था। वर्टिकल फ़ोटो वर्टिकल फ्रेम में, हॉरिजॉन्टल फ़ोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में, और ये पेज रेडी हो गया। ये देखिए, मैं ओपन बटन पे दोबारा क्लिक करता हूँ तो जो फ़ोटो, जो चार फ़ोटो मैंने इस्तेमाल किया था वो इस यूज्ड फ़ोटो फोल्डर में चले गए हैं। ये देखिए, तो अब मैंने यहाँ पर से क्या किया, मैंने इतने सारे फोटोग्राफ्स को सेलेक्ट कर लिया, ओपन किया, उतने सारे फोटोग्राफ्स यहाँ पर ओपन हो रहे हैं। फोटोग्राफ्स ओपन होने के बाद आपको AUTO PAGE बटन पे क्लिक करना है। उन फोटोग्राफ्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर टेम्पलेट शो हो जाएँगे। किसी भी एक टेम्पलेट पे आप डबल क्लिक कीजिए और आपके ओपन किए हुए फोटोग्राफ्स उस टेम्पलेट में हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल वर्टिकल फ्रेम्स के अकॉर्डिंग फिल होते जाएँगे। वर्टिकल फोटो वर्टिकल फ्रेम में, हॉरिजॉन्टल फोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में। ये देखिए, आपका पेज रेडी हो गया है। इसे आप चाहें तो यहाँ पर सेव एल्बम पेज ऑप्शन की सहायता से सेव कर सकते हैं, या फिर चाहें तो मैनुअली फाइल मेनू में जाके भी सेव कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हमने देखा टूलकिट AUTO PAGE ऑप्शन के बारे में, जिसकी सहायता से आप बहुत आसानी से एल्बम डिजाइन कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.